तो आज हम बात करने वाले हैं BHU Hospital यानी कि सर सुंदरलाल हॉस्पिटल में आपको अगर opd अगर दिखाने जाना है तो आपको जो है ऑनलाइन बुक कैसे करना है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि अगर आप डायरेक्ट वहां पर जाएंगे और वहां से ऑफलाइन के माध्यम से अगर पर्ची कटाएंगे तो आपको जो है लगभग जो है घंटों जो है लाइन में लगना पड़ सकता है।
अच्छा।
लगभग जो है वहाँ पर चार बजे भोर से जो है लाइन लग जाता है, यानी कि अगर आप पहुँचते भी हैं तो सात बजे आठ बजे पहुँचेंगे और उसके बाद आप नंबर में लगेंगे तो लगभग जो है बारह एक बजे के बाद जो है आपका नंबर आएगा। तो
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
तो उस ऑफलाइन की भीड़ से बचने के लिए जो है आप घर बैठे जो है ऑनलाइन ओपीडी बुक कर सकते हैं मात्र पाँच मिनट में। में तो वो कैसे बुक करना है आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको जो है कई सौ घंटों जो बचेंगे उसके लिए हम आपको बताएंगे कि ऑनलाइन बुक कैसे करना है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
BHU Hospital में opd online करने के लिए जो है आपको पहले गूगल खोल लेना है और गूगल में आपको जो है यहाँ पर BHU Hospital लिख करके सर्च करना है। जैसे ही BHU Hospital लिख करके सर्च करेंगे, सर सुंदर अस्पताल का जो है आपको यहाँ पर व्यू जो है ओपन होकर के चला आएगा, जिसमें पहला जो आप देख रहे हैं website W W dot B H U O P D dot com, इस पर जो है आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार से जो है पेज ओपन होकर के चला आएगा। तो फिर इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको पहला एक ओपन होकर के आएगा पब्लिक हॉस्पिटल विजिट opd, तो इस पर जो है आपको क्लिक करना है। जैसे इस इस पर क्लिक करेंगे आपको जो है कैप्चा जो है फिल करने का आपको ऑप्शन आएगा। तो कैप्चा फिल यहाँ पर जो है हम कर लेते हैं। कैप्चा फिल करने के बाद जो है I am not a robot पर क्लिक करना है। I am not a robot पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कैटेगरी ओपन करने का, कैटेगरी चूज करने का आपको ऑप्शन आएगा, जिसमें पहला जो है आपका डेंटल opd है, यानी कहने का मतलब है कि किसी को भी अगर दांत से रिलेटेड अगर बीमारी है, दांत से संबंधित अगर किसी को पेन है तो वो जो है डेंटल opd को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पर मॉडर्न मेडिसिन में आपको जो है कार्डियोलॉजी का या फिर एनी अदर किसी प्रकार का अगर आपको बीमारी है तो वो मॉडर्न मेडिसिन में जो है जा कर के सिलेक्ट कर सकते हैं। या पुरानी पद्धति से भी अगर इलाज कराना चाहते हैं आयुर्वेदिक पद्धति से, तो यहाँ पर फिर जो है आयुर्वेदिक opd यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पर जो है मॉडर्न मेडिसिन opd सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद जो है आपको डिपार्टमेंट पर आना है। डिपार्टमेंट पर आने के बाद सिलेक्ट कैटेगरी पे चूज करना है। सिलेक्ट कैटेगरी में आपको बहुत सरकार से जो है यहाँ जो ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, जैसे कि एडोलसेंट क्लिनिक है, एनेस्थीसियोलॉजी है, आर्ट सेंटर एचआईवी है, कार्डियोलॉजी है, और उसके बाद जो है आपको कार्डियो क्रैकिक है, डर्मेटोलॉजी है, यानी कि बहुत सारी चीज़ों का जी भी चीज़ की अगर बीमारी है उससे रिलेटेड आपको अगर दिखाना है, जैसे कि अगर आपको जो नॉर्मल सा अगर पेट दर्द या एनी अदर कोई बीमारियां हैं तो जनरल मेडिसिन जो है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इस पर सिलेक्ट करने के बाद जो है आपको चेक पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आपको जो है एक न्यू इंटरफेस ओपन होकर के चला आएगा। उसके बाद आपको यहाँ स्लॉट बुक करने के लिए ऑप्शंस आ रहा है, यानी कि जो है आज हम 19 तारीख को वीडियो बना रहे हैं तो एक दिन बाद का डेट का आपको ऑप्शन आएगा, यानी कि आज अगर आप बुक कर रहे हैं तो कल के डेट से ही आपको ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर जो है 20 तारीख का ऑप्शन है, 21 तारीख का है, 22 तारीख का है, 23 तारीख का, यानी कि कल से लेकर के आप जिस भी डेट में जाना चाहते हैं वहाँ दिखाने के लिए उस डेट का जो है आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। टाइमिंग भी जो है आपको यहाँ पर दिया हुआ है नौ से दस, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक से दो, यानी कि अगर हमको बीस तारीख के डेट में ग्यारह से बारह के बीच में दिखाना है तो यहाँ पर जो है ग्यारह से बारह के बीच में सिलेक्ट करके और यहाँ पर नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद जो है प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पर सिलेक्ट आने के बाद जो है आपको फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, एज डालना है एंड आपको फिर यहाँ पर जेंडर, आधार नंबर और यहाँ पर एड्रेस डाल करके जो है आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। चलिए इसको हम फिल कर लेते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपको जो है एक नया पेज जो है ओपन होकर के चला आएगा। नया पेज यहाँ पर पेमेंट करने का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि आपको जो यहाँ पर पुर्जा जब कटेगा तो वो तीस रुपये का यहाँ पर जो है पुर्जा कटेगा, यानी कि opd online करने के लिए आपको तीस रुपये जो है पेमेंट करने होंगे, जो कि आपको BHU के मर्चेंट वेबसाइट पे आपको चला जाएगा, जिसको पे विथ जो है यहाँ पर H D F C bank credit card से या फिर अदर बैंकिंग क्रेडिट कार्ड से या नेट बैंकिंग के माध्यम से जो है आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद जो है आपको यहाँ पर जो है अपॉइंटमेंट जो है यहाँ पर प्रिंट कर लेना है। अपॉइंटमेंट प्रिंट करने के लिए आपको जो है इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर या ईमेल आईडी जो आपने फिल किया था वो डाल करके और फिर यहाँ पर जो है कैप्चा डाल करके जो है यहाँ पर सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपको जो है एक नया पेज जो है ओपन होकर के आएगा, जिस पर जो है आपका पर्ची जो ऑनलाइन आपने बुक किया था उसका जो है अपॉइंटमेंट स्लिप जो है आपको मिल जाएगा, जिसको जो है आपको प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद जो है जिस डेट का आपको नंबर लगा है उस डेट में जा कर के आपको वहाँ पे दिखा लेना है। अगर आपको ये वीडियो देखने में कोई दिक्कतें आई हो या किसी प्रकार का समझ में नहीं आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के जो है कमेंट कर सकते हैं, इसका रिप्लाई हम ज़रूर देंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
मज़ा आया।